Hello students, today we'll see the last two questions of the question bank C++ program of Computer Science HSC class 12 Maharashtra board। ठीक है, तो इसके पहले पूरे 18 programs मैंने 18 programs पूरे अपलोड कर दिए, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है, इंडिविजुअल वीडियोस पड़े हुए हैं, आप उधर भी जाके चेकआउट कर सकते हो फॉर your solutions. ठीक है, और बाद में देखो यहाँ पे जो HTML का है वो भी मैंने पूरे दसों के दसों जो सोल्यूशंस दिए थे question bank से उसके भी मैंने अपलोड कर दिए, आप लोग चेकआउट कर सकते हो with output I have given. Now we'll check in this video the last two programs, that is write a C++ program to count the number of words in a line of text. और ये जो क्वेश्चन है पिछले साल एग्जाम में पूछा था और बोर्ड एग्जाम के आपके क्वेश्चंस और आंसर्स सॉल्यूशंस के लिए you can check this channel and playlist में पड़ा हुआ है वीडियोस क्वेश्चन पेपर के भी पिछले साल के, वो भी आप लोग देख सकते हो, या फिर इस वीडियोस के डिस्क्रिप्शन एंड स्क्रीन पे आपको मिल जाएगा आई बटन में वगैरह। ठीक है, और C++ chapter भी पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया हुआ है मैंने, वो भी अपलोडेड है, can check it out, playlist is there. And some tips and tricks videos are also there that how to prepare for computer science. You can say in less chapters more marks, to score more marks. ठीक है, तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। स्टार्ट करने से पहले मैं वही बोलूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करके रखिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के अंदर नोटिफिकेशन मिल सके, एंड लाइक कर दीजिए वीडियो को अच्छा लगे तो, एंड डेफिनेटली शेयर कर दीजिए फ्रेंड स्टूडेंट्स में अपने। ठीक है, अभी यहाँ पे देखो, write a program C++ to count the number of words in a line. Solution अभी hash include iostream, okay, int main, बाकी वही सब सेम है। ठीक है, सो यहाँ पे हम लोगों ने एक स्ट्रिंग लिया है, ओके, 500 वर्ड्स के लिए, then I C H and count वगैरह लिया है कितना वर्ड्स का काउंटिंग के लिए, फिर स्ट्रिंग एंटर करने पूछा, फिर गेट एस मतलब स्ट्रिंग गेट करना है विद this STR। फिर STR अगर नल कैरेक्टर नहीं है तब तक क्या करो, अंदर जाओ, स्पेस चेक करो, स्पेस चेक करने के बाद कैरेक्टर्स जो मतलब वर्ड्स है वो चेक करो और उसके you can say counting यहाँ पे प्लस आउट करते रहो। ठीक है, फिर ये जो आगे आगे हम लोग स्पेसेस चेक करके आगे बढ़ते जाएंगे। ओके, फिर काउंटिंग अपना यहाँ पे लूपिंग प्लस होगा, मतलब ये जो आई का जो है मतलब लूपिंग के हिसाब से जो इटरेशन है वो प्लस होके वो अपने को आउटपुट देखो यहाँ पे चेकआउट करेगा। अगर ज़ीरो नहीं है मतलब कुछ तो है, मतलब काउंट्स है, मतलब एम्प्टी नहीं है वो। ठीक है, तो उस हिसाब से बाद में आगे बता के बताएगा जो भी है अबव नंबर ऑफ लाइन जो है अबव टेक्स्ट, मतलब जो total number of words in above line कितना काउंट है वो बता देगा यहाँ पे आपको। ठीक है, तो यहाँ पे इसको रन कर देते हैं हम लोग। तो सपोज मैं लिखता हूँ computer science students are welcome to Tech Niyojan channel for more videos, subscribe to this channel। ठीक है, कितना हो गया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 and 15। तो कितना आ गया अपने को 15 वैल्यूज़। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ठीक है, दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे, जो कि लास्ट क्वेश्चन है, स्वैपिंग के लिए है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो हम लोग को क्या करना है, स्वैपिंग करना है। Write a C++ program, ठीक है, in C++ that is to swap two integers using function void swap int and percent। मतलब क्या बोला है, दो वैल्यूज लेंगे ए और बी। देखो यहाँ पे स्वैप लिया है मैंने, यहाँ पे फंक्शन प्रोटोटाइपिंग कर लिया सबसे पहले। यहाँ पे देखो int main a comma b, तो enter two numbers to swap. ठीक है, तो यहाँ पे ये दो नंबर्स स्वैप हो रहे हैं, ठीक है ना, that is ए और बी हम लोग ले रहे हैं यूजर एंटर। तो बताएगा कि ए अपन ने ये एंटर किया, बी अपन ने एंटर। फिर स्वैपिंग के बाद ये स्वैप का फंक्शन कॉल होगा। ठीक है ना, तो इसमें कैसा है देखो यहाँ पे क्या है, एड्रेस लिया अपन ने, जो फंक्शन उन्होंने बोला था वैसे ही हम लोगों ने लिया हुआ है। देखो यहाँ पे एंड परसेंट लिया था, int and percent int and percent, तो उस हिसाब से दो फंक्शन लिए, एक टेम्परेरी वेरिएबल लिया। तो क्या किया हमने, एक्स का जो भी वैल्यू आएगा वो टेम्प में स्टोर करेगा, फिर वाई का वैल्यू एक्स में स्टोर हो जाएगा, फिर जो टेम्प में बचा है एक्स का वैल्यू वो वाई में स्टोर हो जाएगा। जाहिर सी बात है स्वैपिंग हो गया यहाँ पे, ठीक है ना। तो उस हिसाब से ए और बी हम लोग ले रहे थे यहाँ पे, ठीक है, ए is equal था तो ए का वैल्यू जो भी है वो एक्स में आ जाएगा, बी का वैल्यू वाई में आ जाएगा। ठीक है, एकदम ईजी, ठीक है ना। तो यही था आपका सोल्यूशन फॉर this also. इसको रन करके देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे एंटर दो वैल्यूज़ एंटर करूँगा, एक 89, एक you can say 46। ठीक है, तो यहाँ पे देखो बता दिया you entered A is equal to 89, B is equal to 46। After swapping क्या मिला, ए का वैल्यू देखो बी में, बी का वैल्यू ए में आ गया, देखो ए is equal to 46 और बी का वैल्यू 89 हो गया, जो कि ए का था पहले। ठीक है स्टूडेंट्स, तो with execution I have explained you all the programs, that is 20 programs of your question bank. ठीक है ना, तो डेफिनेटली आप शेयर कर दो भाई, इतना मेहनत किया है तो आप लोग के पीछे स्टूडेंट्स। और HTML का ही पूरा डाल दिया है मैंने, तो प्रोग्रामिंग के जितने हैं C++ C के आपके, मतलब सॉरी computer science के पेपर 1 के तो मैंने पूरे डाल दिए ऑलमोस्ट। ठीक है ना, तो आप लोग देखो और कुछ समझा नहीं, कुछ डाउट्स है तो कमेंट करो कमेंट सेक्शन में। ठीक है ना, तो ऐसी ही वीडियोस के लिए आप लोग कनेक्शन में रहो चैनल के साथ। ठीक है, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करके रखो एंड डेफिनेटली लाइक करके शेयर कर देना आप लोग अपने फ्रेंड्स स्टूडेंट्स में। Till then will come in the next video. Till then thank you, have a good day and watch all the videos of computer science you will find over here with question papers of previous years and our solutions of those. ठीक है, और बाकी टिप्स एंड ट्रिक्स भी वाले वीडियोस में मिल जाएंगे। ठीक है, till then thank you, have a good day.